So, Hello guys, आज की स्वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ और guys, आज की वीडियो जो है TikTok user के लिए बहुत ही खुशकबरी की बात है आज दोस्तो TikTok user के लिए बहुत ही अच्छी news लिमें लेकर आया हूँ क्योंकि दोस्तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही इंट्रेस्टिंग है अगर आप एक TikTok user हो और दोस्तो TikTok band को लेकर दोस्तो जो वीडियो में ने पहले बनाई थी उसके रिकार्डिंगी ये वीडियो बनाने में जा रहा हूँ तो दोस्तो आज आपके लिए बहुत ही खुशकबरी का दिन है TikTok user के लिए तो गाइस इस वीडियो को कर दीजिए लाइक और अपने दोस्तों के साज जरूर शेर करिएगा और दोस्तो वीडियो को पूरा देखेगा क्योंकि अगर वीडियो को पूरा नहीं देखोगे तो आपको खुशकबरी का पता नहीं चलेगा कि क्या वो खुशकबरी थी तो गाइस चली इस वीडियो को शुरू करते हैं तो गाइस जैसा कि आपको पता था कि TikTok जो प्ले स्टोर से बेन कर दिया गया था मदरा साइकोट के द्वारा तो दोस्तो मदरा साइकोट ने जो इस पर आपती जेना कंटेंट मिल रहे थे इस पर कुछ पॉन्नोगाफिक्स वीडियोस मिल रहे थी कुछ ऐसे कंटेंट मिल रहे थे जिससे दोस्तो TikTok को जो बेन किया गया था तो दोस्तो 22 थारिक को हटा कर चोईस चारिक को इसकी देट टिक्स कर दी गही थी, तो दोस्तो कली जiesए मदराश हाइकोट ने इसको ओडर दिया था, तो दोस्तो ओडर में अमित जी ने जैसे कि दोस्तो टक जो प्रोफेसर है, TikTok जो director है उनने दोस्तों उआ पर याजी का दायर करी और दोस्तों उसमें यह पता चला कि TikTok को बेन करना सही नहीं है तो दोस्तों मदरास iKot ने finally TikTok पर से बेन हटा दिया है और दोस्तो अब यह जो है आपको प्ले स्टोर पर एपल स्टोर से फिर से डाउनलोड करने का option मिल जाएगा फिर से टिक टोक और एपल स्टोर इससे अपलोड करेगा तो guys बहुत ही अच्छी खुशकबरी की बात है आप सभी टिक टोक यूसर के लिए क्योंकि दोस्तो फाइ आपती जनक कुछ वीडियो ऐसे अपलोड करोगे तो फाइनली आपका टिक टोक बेहन हो सकता है फटा फट से आपका टिक टोक बेहन हो जाएगा अकाउंट बेहन हो जाएगा तो guys टिक टोक जो अपने content को साबसुतरा बनाने के साथ साथ दोस्तो इसमें आपकी भी बहुत ज़रूरी है अगर दोस्तो आपको कुछ ऐसे अपती जनक वीडियोस वहाँ पर मिलते तो आप उसकी रिपोर्ट कर दीजेगा रिपोर्ट करने के बाद दोस्तों टिक टोक होगा क्या टिक टोक उस वीडियो को जोए रिमूव कर देगा और रिमूव करने के बाद उसको punish करेगा, तो guys monetization भी TikTok कर रहा है, जिससे दोस्तों आपको काफी ज्यादा फाइदा मिलने वाला है तो guys TikTok पर काफी जो है अच्छे वीडियोस आप डालिएगा आप अती जैनक content मन डालिएगा क्योंकि दोस्तों TikTok जो है काफी मेनद कर रहा है अपनी वीडियोस को ग्रो करने में, अपने जो है चैनल को ग्रो करने में, अपने TikTok एप को ग्रो करने में और दोस्तों साफ सोत्रा content डालिएगा TikTok जो है फिर से बेन हट चुका है तो finally दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहता था कि TikTok पर से बेन हट चुका है और दोस्तों काफी अच्छी बात थे काफी खुशकबरी की बात थे खास कर TikTok यूजर के लिए वो तो दोस्तों पागली हो गए तो जब से TikTok बेन हुआ तब से दोस्तों काफी मैंड में सोच रखा था कि यार TikTok का होगा क्या है TikTok का होगा क्या तो फाइनली दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी खुशकबरी है TikTok यूजर के लिए क्योंकि TikTok पर से जो फाइनली बेन हट चुका है तो गईस आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा वीडियो पसंद आएगा तो फ्लीज वीडियो को लाइक करेगा अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेगा ताकि उनको भी पता चल सके कि TikTok पर से बेन हट चुका है और फाइनली TikTok जोए Play Store और Apple Store से डाउनलोड वापस जोए होने लगेगा और वापस जोए इसे अपलोड किया जाएगा Play Store और Apple Store पर तो गईस आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा प्लीज वीडियो को लाइक करेगा आपने दोस्तों के साथ शेयर करेगा चैनल पर आप नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राब करकर बेल आइकन को प्रैस कर लिजेगा थैंक्यू फ्रेंड्स जहीन जे बारत वन्यमात लूग